हेलो वीवर्स मेरा नम दिलीब आपका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज है संडे और हमने एक चलाया था Q&A सेशन और उस Q&A सेशन में हमसे बहुत सारे सवाल पूछे गए थे मेरे सब्सक्राइबर और वीवर्स के द्वारा तो दोस्तो आज उनके सवालों का जवाब देने का टाइम है तो आज की वीडियो में हम उनके सवालों का जवाब देने वाले हैं तो हो सकता है कि आपके भी सवाल इसमें होंगे तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक, कमेंट और सेयर कर देना अगर आप हमारे दलब पर नहीं हो रभी तेक आपने हमारे लोगों सब्सक्राइब कर देना जैसे कि आपसे भी जानते हो Mi Y11 हमारे भारत में लॉंच हो गया है और उसे रोलाओट भी करना स्टार्ट कर दिया गया है और कुछ डिवाइज में रोलाउट हो भी गया है और कुछ डिवाइज में नहीं मिला है सबसे पहला question है Redmi Y3 में Mi Y11 का अपडेट काब आएगा तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको बता दे कि Redmi Y3 में Mi Y11 का अपडेट 22 से 31 अक्टूबर के बीच में कभी भी मिलने का चांस था पर अब 22 से 31 अक्टूबर तो खतम होई गया है मतलब आज है 27 तारीक और आप देखते हैं कि 27 तारीक के बाद से जो दिन बचा है उस दिन के अंदर में देखते हैं Mi Y11 का अपडेट का मिलता है सामी के तरफ से आज Redmi Note 7 और Note 7S को Mi Y11 का अपडेट रोल आउट कर दिया जाए दोस्तों वो कैसे कर दिया जाए क्योंकि आप सभी को पताए कि रिसेंटली में सामी ने एक अपडेट जारे किया था और उस अपडेट में ये कहा था कि रेडमी Note 7 और Note 7S ये जो दो डिवाइस है इन दो डिवाइस में Mi Y11 का अपडेट जल्दी मिलने वाला है क्योंकि इसका जो अपडेट वर्द्यान है वो टेस्टिंग सीजन के दौरान लास्ट सीजन में चल रहा है तो हो सकता है कि आज ही आपको Mi Y11 का अपडेट मिल जाए इन दो डिवाइस में तो अगला क्वेश्चन है कि रेडमी Note 5 प्रो में Mi Y11 का अपडेट का मिलेगा तो दोस्तों सबसे पहले हम आप तुछी को बता दे कि डेडमी Note 5 प्रो में आपको चार नौंबर से लेकर 12 नौंबर के बीच में कभी मी वाइलेवन का अपडेट मिल सकता अगर मी वाई 11 का अपडेट फर्स्ट बेच के डिवाईस को बाइस से 31 सक्टूबर के बिच में जितने सारे डिवाईस है उन सारे डिवाईस को अगर मिल जाता है तो आपको भी जल्दी ही वह अपडेट मिल जाएगा अगला सवाल है रेडमी वाइन में मीवाई 11 ऑपडेट अपडेट आए-गा तो दोस्तों हम अपसुन भी को बतादे कि के रेडमी वाइन में मीवाई 11 को अपडेट आपको चार Inspector 2019 से 12 90 के बीच में कभी मिल सकता है तो अगला क्वेशन है कि Redmi 7 में MIUI 11 का अपडेट कब आएगा तो दोस्तों हमने आपको पहले ही बता दिया कि 22 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बिच में कभी भी MIUI 11 का अपडेट मिल सकता था पर आज हो गया सताइस तारीक और अब देखते हैं जो बचेवे दिन में MIUI 11 का अपडेट कब मिलता है इस डिवाइस को तो अगला क्वेशन है कि Redmi Note 5 Pro में चार्जिंग एनिमिशन मिलेगा या नहीं MIUI 11 अपडेट आने के बाद तो दोस्तो हम आप सभी को बता दें MIUI 11 अपडेट आने के बाद चार नॉमबर से बारा नॉमबर के बीच में कभी भी मिल सकता है अब देखते हैं आने वाला समय में क्या होता है हो सकता सामी डिले भी कर सकता है अपडेट को तो अगला कोश्चन है कि कि अभी तक हमारे डिवाइज में मीवाइ 11 का अपडेट क्यों नहीं आया इतना लेट क्यों हो रहा है मीवाइ 11 का अपडेट आने में तो दोस्तों हम अपसे को बता दे कि मीवाइ 11 का अपडेट आने मे इतना लेट क्यों हो रहा है तो सबसे बड़ा रिजन है कि सामी जो डेट बताया था मीवा 11 अपडेट को रोलाउट करने का बाइस से 31 अक्टूबर के बीच में यह जो डेट सामी ने बताया है इस डेट में आपको मीवा 11 का जो अपडेट है वो टेस्टिंग सीजन के दोरान रोलाउट किया जा रहा है यानि कि वह गुने चुने यूजर को ही मीवा 11 का अपडेट रोलाउट कर रहा है जिसकी वज़त से आप सभी के डिवाइज में मीवा 11 को आने में थोड़ा लेट हो रहा है देखते आने वाला समय में क्या होता है तो दोस्तों आसा करता हो कि एक वीडियो में जाहिंद बंदे मातरम